BRFL ટેક્સટાઈલ સાથે કરાર કર્યા છે અને કરાર મુજબ કંપની સાડા ત્રણસો કરોડ રૂપિયાનું રોકાણ પણ કરશે. તો આના પર ડિટેલ્સ લઈએ. કંપનીના વાઇસ ચેરમેન અને MD શિવરામકૃષ્ણન ગણપતિ આપણી સાથે જોડાઈ ગયા છે. સર, ગુડ આફ્ટરનૂન, स्वागत है शो पर। सबसे पहले सर शुरुआत करेंगे, ये जो Investment कंपनी कर रही है, क्या पर्पस है इसके पीछे जो BRFL टेक्सटाइल के साथ और कंपनी को कैसे बेनिफिट है आगे?
देखिए, हमारा कंपनी काफी ग्रो कर चुकी है अभी और इसके लिए हमें थोड़ा सा हमें बैकवर्ड इंटीग्रेशन करने का ये सोच, हाँ, you know, हम हम कई क्वार्टरों से हम अंदर ही डिस्कस कर रहे थे। इस साइज पे हमें अपने फैब्रिक पे कंट्रोल लेना जरूरी पड़ रहा है, क्योंकि इस आगे चल के हमें एक तो speed of turn around to our customers ये बढ़ाना है और ऊपर से हमारे पर हमारा कॉस्ट भी कंट्रोल करना है। तो इस इसको ध्यान रखते हुए हमने सोचा कि एक ऐसे इधर हम एक ग्रीनफील्ड टेक्सटाइल्स यूनिट लगाएं या फिर हम किसी एग्जिस्टिंग टेक्सटाइल यूनिट के अंदर इन्वेस्ट करके बाद में देख लेंगे कि एक्वायर करना है कि नहीं करना है। तो वो सोचते हुए BRFL टेक्सटाइल्स में हमने एक Investment का प्लान किया और ये Investment का ये Investment हमें ये बेनिफिट देता है कि हमें थोड़ा सा सप्लाई चेन पे कंट्रोल और बेहतर होगा, थोड़ा फैब्रिक डेवलपमेंट हम कर पाएंगे और कस्टमर्स के पास ले जाके हम थोड़ा सा फास्टर टर्न अराउंड भी कर सकते हैं और ग्रोथ के लिए भी ये फायदा होगा। ये सब ध्यान में रखते हुए हमने ये, ये Investment किया।
जी सर, काफ़ी डिटेल्स इसके ऊपर एक आपने यहाँ से दिए, बट सर जैसे कि आपने बताया बैकवर्ड इंटीग्रेशन है, तो क्या ये कंपनी का फर्स्ट ऐसा इंटीग्रेशन है या फिर प्रीवियसली भी कहीं पे किए हैं इसके पहले?
तो हमने एक निट फैब्रिक यूनिट हमने ग्रीनफील्ड लगाए हैं और वो Q2 में वो उसका कमीशनिंग हो जाएगा।
हम्म।
वो काफी हद तक रेडी है और ट्रायल प्रोडक्शंस ट्रायल प्रोडक्शंस चल रहा है, trials are coming out very good. तो वो निट में है, लेकिन गोकुलदास का जो वॉल्यूम्स है अधिकतर वोवन गारमेंट्स पे हैं और ऑलमोस्ट 80-85% हम वोवन गारमेंट्स पे फोकस करते हैं और उसके लिए हमने सोचा कि हमने सोचा कि बैकवर्ड इंटीग्रेट करना है तो BRFL टेक्सटाइल्स के थ्रू करेंगे, थ्रू this Investment. तो अभी this is our second Investment, first one was knit, second one was this one.
Okay, definitely sir, ये एक Investment के बारे में हमने बात की है, बट ओवरऑल अगर इंडस्ट्री वॉल्यूम्स जैसे हम म्यूटेड देख रहे हैं, डिस्पाइट यहाँ से कंपनी का अच्छा मार्केट शेयर गेन हुआ है, तो यहाँ से कैसे आप ऑन स्ट्रीम लग रहा है फॉर FY25 की अगर बात करें, इन्वेंट्री लेवल नॉर्मलाइज होते आप कैसे यहाँ से देख रहे हैं, कैपेसिटी की अगर बात करें ऑन स्ट्रीम है फॉर FY25, और साथ ही सर जानना चाहेंगे डिमांड आउटलुक अभी कैसा है?
तो डिमांड आउटलुक काफी हद तक सुधर गया compared to last year. Last year हमने देखा कि काफी म्यूटेड था डिमांड और ग्लोबल इंपोर्ट्स करीब 20% कम हो गए थे कंपेयर्ड टू प्रीवियस एफवाई। तो FY 24 versus FY 23 हमने देखा कि करीब 20% गिर गया था और Indian exports did not fall as much, but still it was negative in growth terms compared to the previous FY. लेकिन मुझे ये लगता है कि इस FY, that is FY 25 versus FY 24, पूरा industry will grow and some companies will grow faster, क्योंकि डिमांड का जो रेस्टोरेशन है वो हो रहा है। Inventory position, most of our customers have brought it down already, तो इसलिए वो आके अभी खरीद, खरीदने शुरू कर, कर रहे हैं। और spring summer, which will happen in the second half of this year, उसका जो प्रोडक्शन है, वो मैं समझता हूँ कि उस, उस पीरियड में डिमांड काफी स्ट्रांग रहेगा इंडियन अपैरल एक्सपोर्टर्स के लिए।
जी सर, आगे जानना चाहेंगे, मल्टीपल की ट्रिगर्स है कंपनी के सामने गोइंग फॉरवर्ड, तो यहाँ से आउटलुक आप क्या शेयर करना चाहेंगे for financial financial year 25 revenue and margins के लिए गाइडेंस कुछ?
देखिए, रेवेन्यू तो हम, हमने लास्ट क्वार्टर में 800 करोड़ का रेवेन्यू किया था, तो उस रन रेट या उसके ऊपर ही रहेगा। तो we, we are very confident that, you know, in this FY growth will be very strong compared to previous FY. That is number one. और as far as margin is concerned, हम usually Gokaldas operates at 12% plus margin, EBITDA margin. लेकिन इस समय मुझे, क्योंकि हमने अक्वायर किए हैं कुछ एसेट्स जिनका मार्जिन इस हमारे मार्जिन्स के मुताबिक थोड़ा कम है, मुझे लगता है कि उनका मार्जिन हमारा लेवल तक लाने के लिए FY 26 लगेगा। So in FY 25, I, I, I feel our margin should be more like 11% or thereabouts, but growth, top line growth will be very, very strong.
Okay sir, export के फ्रंट पर अपडेट लेना चाहेंगे आपसे और आप आगे चलकर एक्सपोर्ट कैसा शेप अप होता देख रहे हैं और स्पेशली अगर बात करें यूएस मार्केट में भी कि क्रिसमस हम देखेंगे, क्या वहाँ पे कैसे बुकिंग्स की अभी शुरुआत है और अभी तक की कैसी अपडेट है एक्सपोर्ट को लेकर?
तो एक्सपोर्ट को लेके डिमांड, डिमांड काफी स्ट्रांग है और एटलीस्ट हमें दिखाई दे रहा है कि रीजनेबली स्ट्रांग डिमांड दिखाई दे रहा है, पर्टिकुलरली बिकॉज लास्ट ईयर काफी हद तक कम था एक्सपोर्ट का, एक्सपोर्ट का डिमांड।
हम्म। हम्म।
तो उस बेस पे अगर हम कंपेयर करेंगे तो export demand is very, very strong and मुझे लगता है कि वो, वो strength will be maintained during this year and next year.
जी सर, इन्वेंट्री लेवल्स पे अभी नॉर्मलाइजेशन आप देख रहे हैं, वो कैसा है, उस पर क्या अपडेट है?
मोस्ट फैशन कस्टमर्स का जो इन्वेंट्री है वो उन्होंने नॉर्मलाइज कर दिया और वो लोग अभी खरीदने शुरू कर, यू नो, शुरू कर दिए वो लोग ने। सम आउटरवेयर कस्टमर्स के पास अभी भी थोड़ा सा इन्वेंट्री है, तो you know थोड़ा सा उनमें उनके लिए समय लगेगा। बट बाय एंड लार्ज अगर मैं एक इंडस्ट्री को ओवरऑल तरीके से देखता हूँ तो मुझे लगता है कि inventory problem is 90% plus solved.
Okay
So demand will pick up from here.
जी, डेफिनेटली। लास्टली सर जानना चाहेंगे, कंपनी ने यहाँ से जो एक्विजिशन कंप्लीट किया है विथ एट्रेको एंड मैट्रिक्स, तो की सिनर्जीज फ्रॉम दिस आप कैसे देख रहे हैं और स्पेशली अगर देख, देखा जाए तो what it spells for the company?
So synergies तो काफी स्ट्रांग है क्योंकि Atraco gives duty free access to US market and European market.
Hmm
हमारे कस्टमर्स को भी हम कह रहे हैं कि अगर ड्यूटी फ्री एक्सेस चाहिए तो आप एट्रैको से थोड़ा मैन्युफैक्चर करवा लें, और हम उस दिशा में उनको भी डायरेक्ट कर रहे हैं। और उसी तरीके से हम हमारे एग्जिस्टिंग कस्टमर्स को अगर निट प्रोडक्ट्स की आवश्यकता है तो हम मैट्रिक्स में मैन्युफैक्चर करने का सजेशंस दे रहे हैं। तो ये सब हो रहा है। साथ साथ ही में हम उनके उन फैक्ट्रियों का कंट्रोल फैक्ट्रियों का कंट्रोल भी ले रहे हैं। तो all of this is happening. मेरे ख्याल से by the end of this financial year इनका पूरा यू नो इंटीग्रेशन कंप्लीट हो जाएगा और more or less synergies will also start playing by FY26.
जी डेफिनेटली सर, काफ़ी डिटेल्स आपने हमारे साथ शेयर की। Thank you for connecting and best wishes for coming quarters. Thank you sir.
Thank you so much.